उत्तर प्रदेश की कानून व्यवस्था और सरकारी तंत्र को लेकर बहुजन समाज पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष मायावती ने समाजवादी पार्टी, भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस पर निशाना साधा है। उन्होंने आरोप लगाया कि उत्तर प्रदेश में गैर बहुजन समाज पार्टी सरकारों ने जनता को कानून का राज नहीं दिया है। जनता इनकी सरकारों में सुरक्षित नहीं है। मायावती ने कहा कि बहुजन समाज पार्टी सरकार में कानून से खिलवाड़ करने वालों को कभी बख्शा नहीं गया। बहुजन समाज पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष मायावती ने ट्विटर पर लिखा कि जब उनकी सरकार थी तो कानून तोड़ने का आरोप उनकी ही पार्टी के सांसद पर लगा था। उन्होंने उनको भी जेल भेज दिया था। गौरतलब है कि 2007 में बहुजन समाज पार्टी की सरकार के दौरान बाहुबली उमाकांत यादव जौनपुर के मछली शहर लोकसभा से सांसद थे। उमाकांत यादव आजमगढ़ के बाहुबली रमाकांत यादव के सगे भाई है। बहुजन समाज पार्टी सरकार के ही दौरान सांसद उमाकांत यादव पर एक गरीब का घर गिराए जाने का आरोप लगा था। इसकी सूचना जब तत्कालीन मुख्यमंत्री मायावती तक पहुँची तो उन्होंने उमाकांत यादव को अपने आवास पर बुलाकर पुलिस के हवाले कर दिया। ये मामला तब सुर्खियों में बना रहा। कानून व्यवस्था को लेकर सजग रहने वाली मायावती के कठोर निर्णयों में से यह एक था। यही कारण है कि मायावती के शासन को लोग आज भी याद करते हैं। अगर बहुजन समाज पार्टी के दूसरी असफलताओं को छोड़ दिया जाए तो कानून व्यवस्था को लेकर मायावती की सरकार की हर कोई दाद देता है। मायावती ने कहा कि बहुजन समाज पार्टी के शासनकाल में कानून द्वारा कानून का राज स्थापित करने के लिए सरकारी तंत्र को निष्पक्षता से काम करने की छूट दी गई थी। कानून तोड़ने पर पार्टी के एमपी को भी जेल भेजा गया। अतः भारतीय जनता पार्टी द्वारा नए डीजीपी व अन्य सरकारी तंत्र को स्वतंत्रता व निष्पक्षता से काम करने दिए जाने की जरूरत है।